SAIL ISP Burnpur के कन्फ्लुएंस ऑडिटोरियम में 4 अप्रैल को एक ईपीएफओ कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का उद्देश्य सभी हितधारकों को ईपीएफओ में नई पहल के बारे में जागरूक करना था। उक्त कार्यशाला का उद्घाटन additional central provident fund commissioner West Bengal Shri Rajiv Bhattacharya, regional provident fund commissioner one regional office Durgapur के श्री एन नगुले, ISP के officiating ED P and A Shri Anup Kumar, additional provident fund commissioner Durgapur के Shri Kaushik Roy, ISP officiating ED F and A Shri R K Sinha, CGM CO and CC Shri P K Rath, GM finance Shri Suresh Shivraman द्वारा दीप प्रज्वलित कर किया गया। उक्त कार्यक्रम में सहायक भविष्य निधि आयुक्त श्री रविंद्र कुमार सिंह, प्रवर्तन अधिकारी श्री गोपाल कुमार, प्रवर्तन अधिकारी श्री अमित कुमार सिन्हा, ISP के एजीएम फाइनेंस श्री दुर्गेश कुमार एवं अन्य अधिकारी एवं चैम्बर ऑफ कॉमर्स के कई गणमान्य व्यक्ति, यूनियन के प्रतिनिधि, बिजनेस पार्टनर्स, कई प्रतिष्ठानों के नियोक्ता एवं कर्मचारी भी उपस्थित थे। इस कार्यक्रम में CGM P and A Shrimati Sushmita Roy ने सबका स्वागत किया। तत्पश्चात श्री राजीव भट्टाचार्य ने ईपीएफओ में केवाईसी, ई नामांकन और हितधारकों द्वारा उठाए गए अन्य मुद्दों के बारे में अपने विचार रखे। उन्होंने कहा कि विगत कुछ दिनों में ईपीएफओ ने कई सारे गुणोत्तर प्रयास किए हैं, जिससे सदस्यों पेंशन धारकों को काफी लाभ हुआ है। ईपीएफओ ने सभी पीएफ खाता धारकों को नामांकन करना अनिवार्य बना दिया है। यह प्रयास पीएफ खाता धारकों के आश्रितों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए है। अगर पीएफ खाता धारकों के साथ कोई अनहोनी हो जाती है, तब ऐसी स्थिति में आश्रितों को नॉमिनी बनाकर रखने में उन्हें बीमा और पेंशन जैसी सुरक्षाएं आसानी से मिल सकती हैं। श्री एन नगुले ने प्रेजेंटेशन के माध्यम से ईपीएफओ के भविष्य निधि योजना, online employer registration, claim tracking, अपने पीएफ खाते की जानकारी एवं ईपीएफओ में दी जाने वाली प्रमुख सुविधाओं के बारे में विस्तृत जानकारी दी। इस पूरे कार्यक्रम का सफल संचालन deputy manager personnel CLC Shrimati Vandana Chokar ने किया। अंत में धन्यवाद ज्ञापन के साथ कार्यक्रम पर विराम लगा।